नमस्कार दोस्तों, मैं हूं pk sahu। मेरे coaching centre I am pk sahu cg में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम आज देखने वाले हैं विज्ञान प्रयोगशाला से संबंधित रासायनिक सूत्र मोल संकल्पना। ठीक है दोस्तों, जो नए हैं उनके लिए आग्रह है कि आप नए देख रहे होंगे, यदि आपको देखने के बाद मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, हमने लगभग जो है फिजिक्स का कोर्स कंप्लीट कर दिए हैं, केमिस्ट्री का लगभग आधा हो चुका है, है ना। तो कुछ ही दिनों में दस बारह, दस या बारह दिन में पूरा ये कंप्लीट हो जाएगा और हम उसके बाद जब रिवीजन करेंगे, ठीक है, कम से कम दस दिन हमको रिवीजन करने के लिए मिलना चाहिए। उसके आधार पर हम टॉपिक भी बनाते जा रहे हैं और क्वेश्चन आंसर भी डालते जा रहे हैं। क्वेश्चन आंसर हम दो प्रकार से ले रहे हैं, एक तो लेटेस्ट का ले रहे हैं जो आ सकता है, एक हम पूरे चौबीस साल से जो क्वेश्चन आ चुके हैं उसको भी हम डालते जा रहे हैं। ये सारे क्वेश्चन आप देखेंगे। चलिए हम देखते हैं रासायनिक सूत्र मोल संकल्पना। देखिए, रासायनिक सूत्र लिखने कैसे आ, कैसे लिखना लिखना है और मोल संकल्पना कैसे, इसके बारे में केवल पढ़ना है, यहाँ जानना है। देखो, कभी जो तत्व होते हैं आपस में मिलकर यौगिक बनाते हैं, सभी जानते हो, जैसे शक्कर, खाने का सोडा है, ये सारी चीज़ें यौगिक के रूप में काम आते हैं। ठीक है, इसमें मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, केवल आपको यह समझना है। यहाँ पर देखो, केवल फैक्ट समझिए यार, कोई मतलब नहीं है आपको फालतू चीज़ समझने से। हमको जो पूछा जाएगा वही देखो, हमको पूछा क्या है, सहसंयोजक यौगिक के सूत्र। अब सूत्र बनता कैसे, हम सहसंयोजक बंध पढ़े हैं, आयनिक बंध पढ़े हुए हैं। सहसंयोजक बंध में सी ओ टू का बनना कैसे बना, फिर कार्बन के पास अंतिम में चार इलेक्ट्रॉन था, ऑक्सीजन के पास कितना है, छः है, फिर ऑक्सीजन के बाद सॉरी कितना है, छः है, तो एक, एक कार्बन यहाँ आ जाता है। देखिए ये कार्बन यहाँ आ गया, चार है इसके पास, ऑक्सीजन के पास छः है, फिर ऑक्सीजन के बाद छः है। इसको अष्टक पूर्ण करने के लिए दो चाहिए, इसको अष्टक पूर्ण करने के लिए दो चाहिए, एक दो यहाँ आ जाता है तो यहाँ दो बचता है, एक दो ये ले लेता है, सीधी सी बात एकदम, इसको हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, लेकिन यही तो फार्मूला है। अब पूछा जाएगा आपको कि ओ सी ओ थ्री क्यों नहीं लिख सकते, अबे सी ओ थ्री लिखेंगे तो इसके पास तो इलेक्ट्रॉन तो है ही नहीं, और कहाँ से देगा वो। तो सीधी सी बात है कि जब इलेक्ट्रॉन उसके पास देने देने होते हैं तभी इस प्रकार से हम फार्मूला बना सकते हैं। जैसे एच टू ओ की बात करते हैं, एच टू ओ, अब ऑक्सीजन के पास कितना है, छः है अंतिम में, है ना।
ऑक्सीजन के बाद छः है, अब हाइड्रोजन के पास क्या है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है, हाइड्रोजन जगह का एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है, एक इलेक्ट्रॉन इस यहाँ दे देता है, एक इलेक्ट्रॉन इसको दे देता है, तो कंप्लीट कितना हो जाता है, आठ ही तो हो जाता है। तो इस प्रकार से ये एक दूसरे से साझा करे करते हैं। साझा करने के कारण ही इसमें इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान होता है और एक सूत्र के रूप में व्यवस्थित कर दिया जाता है। यही तो सहसंयोजक, एकदम परफेक्ट और शॉर्टकट तरीका आप समझिए, कोई मतलब नहीं है लंबा चौड़ा आपको पढ़ने से। देखिए यहीं पर सब दिया है, क्यों नहीं कर सकते, ये नहीं कर सकते, सब दिया हुआ है। ठीक है, हम आगे देखते हैं। शायद तो अभी टॉपिक पढ़ सकते हैं स्क्रीनशॉट लेकर के, यही सब दिया है जो मैंने बताया, दो महीने दो मिनट में बताया और सारी चीज़ें यहाँ लिखा हुआ है। आपको सबसे महत्वपूर्ण है ये चीज़ आप याद रखिए, ये निकालने आ गया तो समझ लीजिए आपका एक क्वेश्चन बन गया। अनुभार निकालने आना चाहिए। मैं सारी चीज़ें यहाँ बता देता हूँ आपको अनुभार कैसे निकाला जाता है। देखो, हम जानते हैं कि तत्व के परमाणु भिन्न तत्व के परमा-, परमाणु अथवा भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु परस्पर संयोग करके निर्माण करते हैं, सीधी सी बात है, है ना। तत्वों के परमाणु भार से यौगिक के अणुभार की गणना की जा सकती। तत्वों के परमाणु भार मतलब कार्बन का परमाणु भार कितना होता है, बारह होता है, है ना। उसी प्रकार से ऑक्सीजन का परमाणु भार कितना होता है, अट्ठारह। इन परमाणु भार से अणु, अणु किसे बोलेंगे, जैसे एन एच थ्री हो गया, एच टू हो गया, जो तत्व आपस में संयोग करके जो यौगिक बनाता है वही तो अणु कहलाता है। जो साझा करके यौगिक बनाते हैं उसे अणु बोलते हैं, ना कि जो आयनिक बंध द्वारा बनाते हैं उसे अणु नहीं बोलते। याद रखिए, आयनिक बंध द्वारा बनाया गया यौगिक वो अणु नहीं कहलाते, जो सहसंयोजक बंध द्वारा बनाया जाता है उसे अणु कहा जाता है। तो हम उसी के बारे में तो पढ़ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो देखिए अणुभार कैसे निकालते हैं, परमाणु भार से अणुभार कैसे निकालेंगे आप। जैसे हम एच टू ओ के बारे में जानते हैं, मैंने बोला था आपको यदि आप छत्तीस तक के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यदि कंप्लीट कर लेते हैं, इसका परमाणु भार यदि जानते हैं छत्तीस तक का, तो आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, मैं आई गारंटी, ठीक है। एच टू ओ का परमाणु भार यदि आपको पूछें, अणुभार सॉरी अणुभार, तो हाइड्रोजन का परमाणु भार कितना होता है, एक ही होता है। कितना हाइड्रोजन मिलके, कितना हाइड्रोजन यहाँ पे, दो हाइड्रोजन है, प्लस ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है, आठ, और परमाणु भार कितना होता है, सोलह, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कर देंगे, सोलह, तो दो एक कम दो प्लस सोलह, मतलब एच टू ओ का अणुभार कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। कितना हो जाएगा, अट्ठारह। तो इस प्रकार से आपको अणुभार, एकदम सिंपल सी बात है। देखिए यहाँ पर SO two sulphur dioxide, sulphur का परमाणु क्रमांक कितना होता है? सोलह होता है, और इसका परमाणु भार कितना हो जाएगा? बत्तीस। कितना हो जाएगा? बत्तीस। ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? सोलह, सॉरी आठ, तो परमाणु भार कितना हो जाएगा? सोलह। कितना ऑक्सीजन है? दो, तो सोलह दूनी बत्तीस, सोलह दूनी बत्तीस कितना हो जाएगा? चौंसठ यूनिट। कितना हो जाएगा? चौंसठ यूनिट हो जाएगा। देखिए ऐसा आपको निकालना है, ठीक है। उसी प्रकार से केवल कार्बन, केवल नाइट्रोजन का बोल दिया जाए कि अणुभार कितना है, या एन टू का बोल दिया जाए तो क्या करोगे? परमाणु क्रमांक कितना होता है? सात, परमाणु भार कितना होता है? चौदह, तो कितना नाइट्रोजन है? दो नाइट्रोजन, चौदह दूनी अट्ठाईस का निकल जाएगा, इसका अणुभार निकल जाएगा। तो इस प्रकार से आपको निकालने आना चाहिए। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं आयनिक यौगिक के मूलानुपाती सूत्र एवं सूत्र इकाई का द्रव्यमान। बहुत ही सिंपल तरीका है इसको जानने का, ठीक है। इसका एक सूत्र इकाई द्रव्यमान कैसे निकालते हैं, आयनिक यौगिक का मूलानुपाती सूत्र कैसे लिखते हैं, ठीक है। देखिए सोडियम क्लोराइड का आणविक सूत्र संभव नहीं है बोलते हैं। कैसे? क्योंकि ठोस आयनिक यौगिक में अणु, ठोस आयनिक यौगिक में अणु नहीं होते, घटक आयन होते हैं। देखिए ठोस सोडियम क्लोराइड का सूत्र क्या होता है? सोडियम क्लोराइड। यदि इसको तोड़ दिया जाए तो सोडियम प्लस और क्लोरीन आयन होता है, या उसका मूलानुपाती सूत्र है। यही क्या है उसका मूलानुपाती सूत्र है। क्योंकि मैंने ऊपर से बताया था आपको कि जो आयनिक बंध द्वारा बना होता है उसे अनुसूत्र नहीं कहते हैं, है ना। जो सहसंयोजक बंध से बना होता है उसे अनुसूत्र, उसको अणु बोलते हैं। तो ये तो किसके द्वारा बना होता है? एन प्लस क्लोरीन माइनस, मतलब ये आयनिक बंध द्वारा बना हुआ है, इसलिए ये अनुसूत्र नहीं होगा और ये इसका मूलानुपाती सूत्र होता है ये, ठीक है। तो इसको हमको समझना क्या है, आपको याद रखना, किसी भी यौगिक का द्रव्यमान निकालना हो, किसी यौगिक का इकाई सूत्र इकाई द्रव्यमान निकालना है तो क्या करते हैं, जैसे आपको बता रहा हूँ सोडियम क्लोराइड का आपको इकाई द्रव्यमान निकालना है, ठीक है। तो सोडियम का परमाणु क्रमांक होता है ग्यारह और परमाणु भार होता है तेईस, ठीक है। क्लोरीन का परमाणु क्रमांक होता है सत्रह और इसका परमाणु भार होता है सत्रह दूनी चौंतीस और एक पैंतीस, पैंतीस दशमलव पाँच, ठीक है। दोनों का योग कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, आठ और एक पाँच, अंठावन दशमलव पाँच। मतलब इसके परमाणु भार को आपस में जोड़ दीजिए, है ना, वही क्या कहलाएगा इसका सूत्र इकाई द्रव्यमान, सूत्र इकाई द्रव्यमान कहलाता है। जिस प्रकार से हमने ऊपर निकाला था ना, वैसी सेम इसका भी निकालना होता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट में देखते हैं बहुपरमाणुक आयन। अब ये बहुपरमाणुक आयन किसे बोलते हैं? बहुत ही सिंपल सा आपको केवल जानकारी चाहिए। यहाँ पर देखिए बहुपरमाणुक आयन क्या चीज़ है। देखो यहाँ पर सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन विद्युत का सुचालक है, बिल्कुल सही है, है ना। वह आयनित होगा सोडियम प्लस और क्लोरीन आयन बनाता है, ये भी सही है। यह क्रियाकलाप हम सोडियम नाइट्रेट विलयन के साथ करते हैं, चलिए, जो वैद्युत का सुचालकता दर्शाता है। इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि सोडियम नाइट्रेट भी एक आयनिक यौगिक है, क्योंकि वो विद्युत, जो विद्युत सुचालकता करेगा मतलब वो क्या है आपका, विद्युत का सुचालक है, ठीक है। तो यहाँ पर जब सोडियम नाइट्रेट के बारे में देखते हैं, सोडियम नाइट्रेट का, तो जब इसको अलग-अलग लिखते हैं तो इसको लिखते हैं सोडियम प्लस और एन ओ थ्री माइनस। देखो यहाँ पर, यहाँ पर लिखा हुआ है। उसी प्रकार से कुछ विभिन्न उदाहरणों द्वारा जब पानी में विलय किया जाता है, किसी यौगिक को जब पानी में मिलाया जाता है, आयनिक यौगिक जो होता है वो जल में विलय है, लेकिन सहसंयोजक यौगिक जल में विलय नहीं है, है ना। तो ये सोडियम क्लोराइड को देखिए यहाँ पर तोड़कर इस प्रकार से रखा गया है, इसी प्रकार से सभी को तोड़ तोड़ के रखा हुआ है, यहाँ तक देख लीजिए। तो इनमें बहुपरमाणु किसे बोलेंगे? जो सिंगल है वो बहुपरमाणुक नहीं है, जैसे ये क्लोरीन है, कैल्शियम है, सोडियम, ये बहुपरमाणुक नहीं है। लेकिन ये एन एच फोर है, एस ओ फोर है, सी ओ थ्री है, ओ एच माइनस है, ये सारी चीज़ें क्या है, इसको बहुपरमाणु। तो बहुपरमाणु चिन्ह पहचानने की क्या, कैसे पहचानोगे? जिसमें एक से अधिक परमाणु हो, जिसमें एक से अधिक, जैसे एन एच फोर में एन परमाणु है और एच परमाणु है, तो बहुपरमाणु हो गया। एस ओ फोर माइनस में एस परमाणु है और ओ परमाणु है, तो इस प्रकार से इसका पहचान आप कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, उपयुक्त अभिक्रिया में बने N H four plus S O four two minus O H minus ion क्या है, बहुपरमाणुक आयन है। बाकी जो है बहुपरमाणुक आयन नहीं, कौन सा, क्लोरीन, सोडियम, ये सोडियम, कैल्शियम। क्यों? क्योंकि ये सिंगल है। मैं केवल ट्रिक बता रहा हूँ आपको पहचानने का, उतना डीप में मत जाइए कि ये क्या है कैसा है, आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। आप केवल ट्रिक याद रखिए कि इस प्रकार से इसको बहुपरमाणु बोला जाता है। प्रश्न आ सकता है कि सोडियम नाइट्रेट में बहुपरमाणु कौन आयन कौन सा है, तो कौन सा होगा, एन ओ थ्री माइनस, इसका बहुपरमाणु होगा, सीधी सी बात। चलिए हम देखते हैं नेक्स्ट। देखो यहाँ पर दिया हुआ है आयनों की एक आयन दो संयोजी बहु, ये जो है ये दिख रहा है, ये दिख रहा है ना, दोनों, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट टाइम हम देखेंगे थोड़ा सा जानकारी के रूप में मूलक को देखेंगे, देख लेते हैं। मूलक होता है, एक तो होता है क्षारीय मूलक, एक होता है अम्लीय मूलक। तो क्षारीय मूलक किसे कहेंगे और अम्लीय मूलक किसे कहेंगे? देखिए, धन आयन जो क्षार से प्राप्त होता है इसे क्षारीय मूलक कहते हैं। देखिए यहाँ पर देखिए, सोडियम ऑक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड में सोडियम प्लस और ओ एच माइनस, ठीक है। तो यहाँ जो प्राप्त हो रहा है <coughs> यहाँ पर देखिए ये क्या है आपका एन ओ, एन ओ प्लस, ये कहाँ से प्राप्त हो रहा है? क्षार से। तो ये क्या होगा? क्षारीय मूलक होगा। एन एच फोर प्लस कहाँ से प्राप्त हो रहा है? क्षार से प्राप्त हो रहा है, तो एन एच फोर प्लस क्या होगा? क्षारीय मूलक होगा। उसी प्रकार से कैल्शियम टू आयन भी क्या है? क्षारीय मूलक होगा। जो अब अम्लीय मूलक किसे कहेंगे? जो अम्ल से प्राप्त होता है, जैसे C L minus, N O three, S O four minus, यहाँ से ये सब दिख रहा है ना माइनस, ये सब क्या है? अम्लीय मूलक है। क्षार तो सी एल माइनस है, लेकिन मूलक की बात किया जाए तो मूलक किसे बोलते हैं? आवेशित परमाणु द्वारा परमाणु के आवेशित समूह को मूलक, मूलक भी कहते हैं। अब मूलक दो प्रकार के, धनात्मक और ऋणात्मक। जो क्षार से प्राप्त होगा, क्षार मतलब ऋणात्मक, तो उससे प्राप्त होने वाले धनात्मक को क्षारीय मूलक और अम्ल से प्राप्त होने वाले ऋणात्मक को अम्लीय मूलक कहा जाएगा। केवल पहचान लीजिए इसको, ठीक है। चलिए इसमें देखते हैं बहुपरमाणुक आयन वाले यौगिक के रासायनिक सूत्र। देखो ये भी बहुत विचित्र है, बहुत बढ़िया भी है, है ना। आप केवल समझिए इसको। हम क्या, कौन सी विधि कहते हैं? आड़ा तिरछा पद्धति भी कहते हैं। आड़ा तिरछा पद्धति जिसमें हम रासायनिक सूत्र लिखना सीखेंगे, ठीक है। यदि आपको इस प्रकार से दे दिया जाए तो आप बना सकते हो इसका मान कितना होगा। चलिए देखते हैं इसका मान कितना होगा। सबसे पहले आपको इस प्रकार से दिया रहेगा, आपको लिखना है। उसके बाद इसकी संयोजकता निकालना है। संयोजकता कैसे निकालना है इसका बता देता हूँ। एन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? सात। हाइड्रोजन का एक, हाइड्रोजन का एक, तो कितना हाइड्रोजन मिला है? चार। तो सात चार कितना हो गया? ग्यारह। टोटल ग्यारह इलेक्ट्रॉन हुआ। इसके बोर बरी के आधार पर इसको लिखिए दो आठ और एक, मतलब संयोजकता कितना हुआ इसका? एक। यहाँ पर एक लिखा हुआ है, ध्यान से सुनिए, ठीक है। ये समझ आएगा तो आप डबल करके क्लिक करके देख सकते हैं। उसके बाद इसकी संयोजकता लिखिए, कार्बन का छः और ऑक्सीजन का आठ, आठ तिया चौबीस कितना हो जाएगा? तीस, तीस इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। तो दो आठ अट्ठारह कितना हुआ? अट्ठाईस। अब आखिरी में क्या बचेगा? दो, तीस। तो इसका संयोजकता कितनी हुई? दो। ठीक है, आपको समझ में आ गया। आप क्या करते हैं, इसके संयोजकता को हम नीचे में लिखे हुए हैं तो संयोजकता को तिरछा कर दीजिए। ये दो हो गया और ये एक हो गया, तो समझ लीजिए ये क्या हो जाएगा? एन एच फोर टू, कैसे लिखते हैं इसको, ये देखिए, जब संयोजकता लिख लिए हो तो एन एच फोर हो जाएगा और कोष्टक के बाहर दो हो जाएगा और सी ओ थ्री। एक को दर्शाने की जरूरत नहीं, एक से गुना करोगे तो एक ही होगा। और यदि दो है तो आपको कोष्टक लगाना होगा, तीन है तो भी कोष्टक लगाना होगा, चार मतलब ये इसका दो हो जाएगा और इसका एक हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से हम किसी बहुपरमाणु का सूत्र लिखते हैं। चलिए देखिए नेक्स्ट लिखा हुआ है इसी का, इसी के बारे में ये देखिए, है ना, संयोजकता निकाल निकाल कर यहाँ पे बनाया गया है। देखिए उदाहरण के रूप में देखिए, इसकी संयोजकता एक एक हुआ तो केवल N O N A N O three लिखा। यहाँ पे संयोजकता एम जी, तो जिसका संयोजकता दो है उसका उल्टा कर देंगे, तिरछा कर देंगे तो मैग्नीशियम डाइऑक्साइड हुआ। उसी प्रकार से यहाँ पर देखिए, ये सारे चीज़ उदाहरण देखिए आप। आई होप आपको समझ में आएगा, समझ नहीं आया होगा तो आप वीडियो को रिवाइज करके आप देख सकते हैं। ठीक है, चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। मोल संकल्पना। मोल क्या है? मोल एक संख्या है, बिल्कुल सही बात है। आइए हम आया या कहाँ से आया, इसको, इसका उपयोग क्या है हम देख लेते हैं। सन सत्रह सौ निन्यानवे में पता चला कि तत्व आपस में एक निश्चित अनुपात में ही क्रिया करते हैं और पहले इसके निश्चित अनुपात भार के अनुसार भी पहचाना गया था। फिर वैज्ञानिक गैलुसाक ने अनेक गैसों का रासायनिक क्रियाओं का अध्ययन किया। उन्होंने देखा कि निश्चित ताप और दाब पर क्या होता है। देखिए, निश्चित ताप और दाब पर गैलुसाक, गैलुसाक का बहुत बड़ा हाथ है भाई इसमें, सदैव आयतन के अनुसार सरल अनुपात में ही क्रिया करते हैं, मतलब सामान्य ताप दाब मतलब स्थिर ताप और दाब पर। देखो है ना, ये एक नियम के रूप में प्रतिपादित किया है। लेकिन डाल्टन ने अपने परमाणु सिद्धांत में तत्वों के भार के अनुसार एक निश्चित अनुपात में क्रिया होने की व्याख्या की, लेकिन जो नियम गैलुसाक ने व्यक्त किया, क्या कारण है इसका प्रश्न उसके पता पता नहीं था। मतलब गैलुसाक के पास उसके पास इस प्रश्न का आंसर नहीं था कि किस कारण से उसके ताप निश्चित और ताप और दाब पर उसका परमाणु क्रमांक परमाणु आयतन जो है सदैव बराबर रहता है, गैसों का आयतन जो है सदैव बराबर रहता है। ऐसा क्यों, यह निश्चित अनुपात में किस प्रकार से आगे बढ़ता है उसका आंसर नहीं था। तो उसी समय वैज्ञानिक वर्जिलियस ने बहुत ही सरल तरीके से समझाया। उन्होंने क्या कहा, देखिए बहुत ही जबरदस्त, कि उनके अनुसार दिए गए गैस के आयतन में कणों की संख्या समान होती। कैसे? एक लीटर हाइड्रोजन के कणों की संख्या उतनी ही होगी जितना क्लोरीन के एक लीटर, मतलब क्लोरीन को एक लीटर भी लोगे और हाइड्रोजन को भी एक लीटर लोगे, तो जितना कण हाइड्रोजन में रहेगा उतना कण कितना में रहेगा, क्लोरीन में रहेगा। ठीक है, ऐसा इन्होंने कहा। एक और चौंकाने वाली बात बताई इन्होंने कि बार्जिलियस के अनुसार दोनों गैस एक एक लीटर पूरी तरह से इसलिए क्रिया कर रहे हैं क्योंकि दोनों में बराबर बराबर संख्या में परमाणु थे, आपस में क्रिया कर सकते हैं क्योंकि हाइड्रोजन और क्लोरिक क्या होता है, हाइड्रोक्लोरिक बनते हैं, इसलिए बराबर बराबर परमाणु होंगे कारण आपस में क्रिया करें। इसी दौर इसी दौरान विभिन्न तत्वों के सापेक्षिक परमाणु भार की गणना की गई। इसी तरह यहाँ पर देखिए, यहाँ बताया गया है, हम बताने का क्या प्रयास करें वो समझना होगा आपको। यहाँ पर ये सारी चीज़ को छोड़ दीजिए। अलग अलग गैसों के अणु या परमाणु के भार को भार के अनुसार लिया गया, उनको एक निश्चित ताप और दाब पर रखा गया। तो क्या निष्कर्ष निकला है, देखिए बहुत ही मज़ेदार निष्कर्ष निकला हुआ है। यही आपका फैक्ट है, यही आपको याद रखना है। जीरो अंश सेल्सियस तथा एक वायुमंडलीय दाब और दो ग्राम हाइड्रोजन का आयतन कितना है, बाईस दशमलव चार लीटर। वहीं पर जीरो दशमलव अंश सेल्सियस पर एक वायुमंडलीय दाब पर छत्तीस दशमलव पाँच ग्राम हाइड्रोक्लोरिक क्लोराइड का आयतन भी कितना था, देखिए कितना था, बाईस दशमलव चार लीटर था। देखो यहाँ पर भी और यहाँ पर भी समान ताप दाब पर यदि 18 ग्राम भाप ली गई तब भी उसका आयतन बाईस दशमलव चार लीटर था। इसी तरह जब किसी गैस का जीरो वन सेल्सियस और एक वायुमंडलीय दाब के सापेक्षिक अनुभार ग्राम में लिया गया तब भी उसका आयतन कितना था, बाईस दशमलव चार लीटर था। तो इससे क्या पता चलता है कि जीरो दशमलव सेल्सियस और एक वायुमंडलीय दाब पर किसी भी गैस के किसी भी गैस के आयतन बाईस दशमलव चार लीटर ही होता है, जहां कणों की संख्या छः दशमलव जीरो दो दो गुना दस की घात तेईस होता है। ठीक है, यह बार्जिलियस का कथन के अनुरूप था। किसके अनुसार? बार्जिलियस के। तो इस जो कण है, इतना कण है, उसको क्या बोलते हैं, एवोगैड्रो संख्या बोलते हैं। इसी को लास्ट में आगे चलकर मोल के नाम से जाना गया। किसके नाम से? एक मोल में कितने संख्या होते हैं, है ना। तो छः दशमलव जीरो दो दो गुणित दस घात तेईस, या इसको आवोगैड्रो संख्या कहते हैं। इसे एन जीरो से दर्शाया जाता है। देखो उसके बाद आगे चलकर इसका नाम क्या दिया गया, ओस्टवाल्ड ने एवोगैड्रो संख्या को मोल शब्द से दिया। इसका लैटिन शब्द क्या होता है, ढेर करना, ढेर, बहुत सारा कणों का ढेर। एक मोल बराबर कितना होता है, छः दशमलव जीरो दो दो गुने दस घात तेईस, इसको आवोगाड्रो संख्या भी कहा जाता है। जिस प्रकार यदि एक ग्राम सोडियम में एक मोल एक मोल सोडियम परमाणु जहां बोल दिया, समझ जाना परमाणु क्रमांक मतलब सॉरी कणों की संख्या कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव दो दो गुनी दस की घात तेईस। यदि बारह उसी प्रकार से बोल दिया जाए कि दो परमाणु है, दो परमाणु दो मोल है, तो दो मोल मतलब क्या हो जाएगा, वो बारह, दो से गुना कर देंगे तो बारह, तीन मोल बोलेगा तो तीन से, चार मोल बोलेगा तो चार से। इस प्रकार से इसको आपको याद रखनी है। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं, बहुत मज़ेदार है ये वाला। इसमें क्या करना, पदार्थ के भार की मोल को दर्शाना, पदार्थ के भार से मोल कैसे निकाल सकते हो, मोलों की संख्या कैसे ज्ञात करोगे, ये चीज़ याद रखनी है, ठीक है। तो कैसे याद रखोगे मैं बताता हूँ, बहुत सिंपल सा फंडा है इसका। मोलों की संख्या निकालना है तो जिसका जो दिया रहेगा उसका द्रव्यमान और परमाणु भार, ठीक है, दिया द्रव्यमान मतलब मान, जैसे ग्राम में दिया रहेगा, किलोग्राम में दिया रहेगा, परमाणु भार तो आपको निकालने आ जाएगा, जैसे हो सकता है एच टू ओ दे दिया जाए। चलो यहाँ मोलों की संख्या ये तत्वों के लिए है, ऊपर वाला ये क्या है, तत्वों के लिए है, ये मोलों के लिए दिया वही है। देखिए दिया गया ग्राम, भार, भार, परमाणु, इसमें अणुभार रहेगा, इसमें परमाणु भार रहेगा, ठीक है, लेकिन फार्मूला वही लेके देखो, हम उदाहरण उदाहरण सही बता रहे हैं आपको, ठीक है। यदि कुछ अणु है, परमाणु आयन है, जिसके संख्या मोल से निम्नलिखित प्रकार संबंधित है, तो आप इस प्रकार से भी इसको निकाल सकते हो। बहुत सिंपल सा है। देखो बयानवे ग्राम सोडियम मतलब ये द्रव्यमान हो गया। अब मोलों की संख्या हमको निकालना है। अब सोडियम है, सीधी सी बात, सोडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है ग्यारह, तो अणुभार क्या हो जाएगा ग्यारह दूनी बाईस, इसका तेईस रहता है, बाईस होना चाहिए, लेकिन वाकई में इसका वास्तविक क्या है तेईस है। तो ये ग्राम पहले दे दिया है, अणुभार हमको निकालना होता है, है ना। तो सोडियम का परमाणु क्रमांक ग्यारह होता है, तो अणुभार कितना हो जाएगा तेईस हो जाएगा। तो बयानवे को तेईस से भाग दे दीजिए, क्योंकि फार्मूला वही है। तो कितना जाएगा यहाँ पे देखिए चार मोल, कितना आ जाएगा चार मोल, दिखाई दे रहा है आपको चार मोल, ये देखिए नीचे में लिखा हुआ है चार मोल। यहाँ पर देखिए फिर से बता रहा हूँ आपको, बयानवे ग्राम सोडियम का मोल संख्या कितना हो गई हमको पूछा गया है, ठीक है। तो बयानवे ग्राम तो क्या हो गया कणों की, सॉरी ये क्या हो गया उसका द्रव्यमान हो गया, हमको निकालना है अणुभार, क्या निकालना है अणुभार। तो सोडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है ग्यारह, तो ग्यारह दूनी बाईस और एक तेईस, तेईस इसका परमाणु अणुभार है। तो बयानवे को तेईस से भाग दे देंगे, जो अंक आएगा वही क्या उसका मोलों की संख्या होगी, तो चार मोल इसका आंसर आ जाएगा। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं, मोल के बारे में समझेंगे बोलते हैं, है ना। मोल के बारे में आपको इतना ही समझना है कि जीरो दशमलव जीरो सेल्सियस एक वायुमंडल दाब पर किसी गैस का मोल बाईस दशमलव चार लीटर होता है। ये आप गांठ बंद के रख लीजिए, बस इतना याद रखिए, और कुछ याद रखने की जरूरत नहीं आपको, ठीक है।
इतना याद रखिए। तो दोस्तों ये हमारा रहा, आपको यहाँ से मैं आपको बता रहा हूँ, बार बार बता रहा हूँ, एक चीज़ याद रखना, शुद्ध पदार्थ के सापेक्षिक परमाणु अणु या सूत्र भार, अणु या सूत्र भार को ग्राम में दर्शाया जाता है। शुद्ध पदार्थ के सापेक्षिक परमाणु अणु या सूत्र भार को ग्राम में दर्शाते हैं, ये याद रखना। एक मोल बराबर इतना संख्या होता है। जीरो अंश सेल्सियस और एक वायुमंडलीय दाब पर किसी भी गैस का एक मोल का मान बाईस दशमलव चार लीटर स्थान घेरता है। ये आप बिल्कुल याद रखिए, बाकी चीज़ आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। इससे संबंधित कौन-कौन सा क्वेश्चन बनते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू दोस्तों। यदि बाकी के वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक रहता है, यदि मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो whatssap नंबर भी है, whatssap नंबर में मुझसे जो भी बात करना है कर सकते हो। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।